जय हिंद साथियों, नमस्कार। मैं बात करूँगा सब इंस्पेक्टर भर्ती परीक्षा 2021 की। जिस तरह भर्ती परीक्षा पिछले तीन सालों से लगातार विवादों में है, भजनलाल सरकार पिछले 11 महीने पहले बनती है, एसआईटी गठित करती है और सब इंस्पेक्टर भर्ती परीक्षा में कार्रवाई होती है। साथियों, मैं आपको बता दूँ कि 50 थानेदार गिरफ्तार किए जाते हैं और SOG इन गिरफ्तारियों के बाद जब कोर्ट में चार्जशीट पेश करती है तो स्पष्ट रूप से प्रमाणित करती है कि सब इंस्पेक्टर भर्ती परीक्षा में छह की छह पारियों के पेपर लीक हुए हैं। उसके बावजूद दुर्भाग्य देखिए कि सरकार कोई कार्रवाई नहीं करती है, कोई बड़ा फैसला नहीं लेती है। उस चार्जशीट में SOG साबित करती है कि पेपर लीक करने वाले आरोपी RPSC के भ्रष्ट अध्यक्ष भूपेंद्र सिंह और संजय क्षोत्रिय हैं, RPSC के भ्रष्ट सदस्य हैं, जो दो सदस्य आज जेल में हैं और दो अध्यक्ष आज RPSC में हैं। उन लोगों पर अब तक कार्रवाई क्यों नहीं हुई? राजस्थान के युवाओं का यह सबसे बड़ा सवाल है। मुख्यमंत्री जी, आप ही की SOG हमने तो बनाई नहीं, आप ही की SOG और SOG के मुखिया जब यह साबित कर रहे हैं कि छह की छह पारियों के पेपर लीक हो गए और पेपर साथियों 30 दिन पहले व्हाट्सएप पर सर्कुलेट हो गया, 30 दिन पहले इन लोगों ने हैंड रिटन पेपर अपने बच्चों को पढ़ा दिया और उन दो सदस्यों ने, उन दो अध्यक्षों ने वो पेपर डेढ़ सौ लोगों तक बेचने का काम किया। परीक्षा केंद्रों से तो पेपर माफिया पेपर लीक ही कर रहे हैं, लेकिन RPSC में उन जिम्मेदार पदों पर बैठे लोग अपना पेपर लीक करके पूरे राजस्थान में करोड़ों की सौदेबाजी कर रहे हैं, अपने बच्चों को, अपने रिश्तेदारों को, अपने नातेदारों को और बड़े स्तर पर, वृहद स्तर पर भ्रष्टाचार करके पेपर पढ़ा रहे हैं, लेकिन अभी तक कोई कार्रवाई नहीं हुई उन लोगों पर। दूसरा सबसे बड़ा सवाल, जिन 50 लोगों की गिरफ्तारी होती है उनमें से 10 लोगों की जमानत हाईकोर्ट दे देता है और वो वही 10 लोग हैं जो पुलिस मुख्यालय से अनुमति लेके लेते हैं और अपने जिलों में जा जाकर आमद करवाते हैं, यानी वापस पुनर्नियुक्ति लेते हैं। साथियों, मैं सरकार से और सरकार के मुखिया से सवाल करना चाहता हूं कि राजस्थान में गवर्नमेंट एम्प्लॉय का नियम है, यदि वो 48 घंटे से अधिक गिरफ्तारी में रहता है तो उसकी बर्खास्तगी हो जाती है, उसका राजकीय सेवा से निलंबन हो जाता है। जब ये 50 थानेदार जेल की सलाखों में थे या 48 घंटों से नहीं महीनों से जेल में थे, तो आखिर इनका निलंबन क्यों नहीं हुआ? सरकार की मंशा क्या है? सरकार अपना रुख स्पष्ट करे। आखिर ये दिखावे की कार्रवाई क्यों हो रही है या आश्वासन पर आश्वासन क्यों दिए जा रहे हैं? जब सरकार ने एसआईटी बनाई, एसआईटी के एडीजी ने यह कार्रवाई करके स्पष्ट साबित कर दिया, तो क्या आपको उनकी कार्यकुशलता पर संदेह है? आखिर उन अधिकारियों का मनोबल तोड़ने का कार्य आप लोग क्यों कर रहे हैं? सरकार का ऐसा क्या दबाव है उन लोगों के ऊपर? उसके बाद सरकार के भ्रष्ट मंत्री और भ्रष्ट सीएमओ के अधिकारी के कारण मुख्यमंत्री जी इस बात के दबाव में हैं कि भर्ती परीक्षा पर कोई एक्शन नहीं ले रहे हैं।
जब आपके पुलिस मुख्यालय ने कह दिया, जिस भर्ती को RPSC ने कंडक्ट करवाया और पुलिस विभाग की वो भर्ती और पुलिस के मुखिया इस बात से सहमति जता रहे हैं कि भर्ती परीक्षा रद्द कर देनी चाहिए, तो माननीय मुख्यमंत्री जी बताइए आखिर आपको दिक्कत कहां आ रही है? और जब आपने अपने लीगल ऑफिसर, जो राजस्थान के सबसे बड़े लीगल ऑफिसर होते हैं महाधिवक्ता, उनसे राय ली तो उन्होंने भी स्पष्ट रूप से साबित कर दिया कि बिल्कुल इस भर्ती को रद्द कर दिया जाना चाहिए। हमने ना तो एसआईटी बनाई, ना पुलिस मुख्यालय हमारा है, ना एजी साहब हमारे हैं। एसआईटी सरकार ने बनाई, पुलिस विभाग के मुखिया डीजी साहब ने इस बात से पुष्टि कर दी और डीजी साहब के बाद एजी साहब ने इस बात से सहमति जता दी कि भर्ती रद्द कर देनी चाहिए। तो क्या इन तीनों लोगों ने जो बड़े स्तर पर बैठे हुए हैं, क्या इन लोगों ने सिक्के के दोनों पहलू नहीं देखे कि भर्ती रद्द करने के फायदे और नुकसान क्या होंगे? इन्होंने भी तो अपनी जांच पड़ताल करके ही तो ये डिसीजन दिया है कि इस भर्ती को रद्द कर देना चाहिए। तो आखिर सवाल या निशान सरकार पर खड़े होते हैं कि सरकार मौन क्यों है, चुप्पी धारण क्यों है? जब आप ही की सरकार के SOG कह रही है, पुलिस मुख्यालय कह रहा है, एजी साहब कह रहे हैं, अरे वो पुलिस का डीजी कह रहा है कि ऐसी फोर्स हमें नहीं चाहिए, वो एडीजी साहब कह रहे हैं कि पेपर तो लीक ही हो गया, SOG 10 साल इन्वेस्टिगेशन करे तो पकड़ में नहीं आएंगे लोग, एविडेंस समाप्त हो गए। और आखिर अंत में वो सारे थानेदार जाकर नियुक्तियां ले रहे हैं। मुख्यमंत्री जी, प्रदेश में हो क्या रहा है? आखिर इस भर्ती परीक्षा पर फैसला कब होगा? पूरा विपक्ष चीख चीख कर चिल्ला रहा है, चाहे वो विपक्ष के प्रदेशाध्यक्ष हों, गोविंद सिंह डोटासरा जी कह रहे हैं, टीकाराम जूली नेता प्रतिपक्ष कह रहे हैं, सचिन पायलट कह रहे हैं, RPSC के पूर्व अध्यक्ष कह रहे हैं, सब लोग इस बात से सहमति जता रहे हैं कि भर्ती परीक्षा को रद्द कर देना चाहिए, लेकिन एक मंत्री और एक सीएमओ के अधिकारी के दबाव में मुख्यमंत्री जी ये फैसला नहीं ले पा रहे। बड़ा दुर्भाग्य है इस प्रदेश का। दर्द होता है साथियों, जब पूरी मनसा सरकार की इस तरह है कि 48 घंटे बाद भी इनका निलंबन नहीं होता है और वही फर्जी थानेदार कोर्ट से जमानत लेकर आते हैं, PHQ से अपनी अनुमति लेते हैं और अपने जिलों जिलों में जाकर आमद करवा लेते हैं, पुनः नियुक्तियां पा लेते हैं। आखिर प्रदेश के युवाओं के साथ न्याय कब होगा? जब हर बच्चा बच्चा बोल रहा है कि भर्ती परीक्षा में पेपरलीक हुआ है, स्पष्ट रूप से 30 दिन पहले मार्केट में पेपर आ गया, तो आप आखिर बता सकते हैं कि वो पर पेपर कितने लोगों तक पहुंचा? जब दो लोगों ने RPSC के अध्यक्ष सदस्य ने मिलकर 150 लोगों को पेपर बांट दिया, तो क्या अनुमान लगा सकते हैं कि उन पेपर माफियाओं ने ये पेपर 2000, 4000, 5000 कितने लोगों तक पहुंचा है? लेकिन सब मौन है, सबने चुप्पी साधी हुई है। मुख्यमंत्री जी कैबिनेट की तारीख तारीख पर तारीख बढ़ा रहे हैं, लेकिन फैसला नहीं ले पा रहे हैं। लेकिन ध्यान रखें, यह भर्ती परीक्षा सरकार के गले की भी फांस बन चुकी है, क्योंकि यह फैसले हमारे तो है नहीं, यह फैसले सरकार के हैं, SOG के हैं, पुलिस मुख्यालय के हैं, डीजी और एजी साहब के हैं। लेकिन उसके बावजूद दुर्भाग्य है प्रदेश के नौजवान का कि ऐसी सरकार के मुखिया जिनको तत्काल प्रभाव से कार्रवाई करनी चाहिए थी, लेकिन वो आज भर्ती परीक्षा पर मौन है। माननीय मुख्यमंत्री भजनलाल जी, मैं उम्मीद करता हूँ, अपील करता हूँ, गुजारिश करता हूँ और इस प्रदेश के नौजवानों की तरफ से आग्रह करता हूँ कि तत्काल प्रभाव से इस भर्ती परीक्षा पर फैसला लीजिए। आखिर हम विद्यार्थियों का क्या दोष है? या फिर इसी तरह से हाईकोर्ट जमानत देगा, सरकार का ढीला रवैया इनको वापस अपनी नौकरी में आने का मौका देगा, तो इसका मतलब सरकार इनडायरेक्टली रूप से हमें भी मजबूर कर रही है कि हम भी पेपर खरीद लें, हम भी अपनी नौकरी को पेपर खरीदने के चयनित हो जाएँ। सरकार का क्या रवैया है, सरकार स्पष्ट करे। आए दिन अखबारों में पन्ने छपते हैं, प्रिंट मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया लगातार मुद्दे उठा रहा है, लेकिन सरकार खामोश है। सरकार आँखों पे काली पट्टी बाँध रखी है और मुख्यमंत्री जी गहरी नींद ले रहे हैं। आखिर प्रदेश में इन युवाओं के लिए न्याय कब होगा? ऐसा ही भर्ती परीक्षा पर फैसला कब होगा? यह युवा जानना चाहता है। आपके एजी साहब यह स्पष्ट कर देते हैं कि पेपरलीक हुआ है, उसके बावजूद सरकार कोर्ट में जाती है और चार हफ्ते का समय मांगती है। आखिर किस बात के लिए चार हफ्ते का समय? जब आपने कह दिया कि पेपरलीक हुआ है, जब आपने कह दिया एजी साहब ने कि भर्ती परीक्षा को रद्द कर देना चाहिए, तो जो काम आधे घंटे का है उसके लिए दो हफ्ते का समय क्यों? आगामी दस तारीख को न्यायालय में सुनवाई है। हम नहीं चाहते कि न्यायालय में हम लोग जाएँ, हमने जनमत से सरकार चुनी है और हमारा फैसला मुख्यमंत्री जी स्वयं करें, क्योंकि सब कुछ स्पष्ट है, सरकार के नुमाइंदों ने सब कुछ कह दिया है। मुख्यमंत्री जी अब देरी नहीं करनी, अब इन युवाओं को न्याय चाहिए। अगर हमें न्याय नहीं मिला तो हम देश की राजधानी की चौखट तक जाएँगे और प्रधानमंत्री जी को, अमित शाह जी को, सबको चेताएँगे, सबको एक संदेश देके जाएँगे कि आखिर आपकी जो गारंटियाँ राजस्थान में दी गई थी उनको भजनलाल जी पूरा क्यों नहीं कर रहे हैं, सबसे बड़ा सवाल। तो मैं यही चाहता हूँ मुख्यमंत्री इस भर्ती परीक्षा पर तत्काल प्रभाव से फैसला ले, अन्यथा हम सड़कों पर उतरेंगे। हमारा आंदोलन रुका नहीं है, हम लगातार ये लड़ाई लड़ेंगे जब तक भर्ती परीक्षा रद्द नहीं हो जाती, क्योंकि ना इसमें तो नॉर्मलाइजेशन, इंटरव्यू और पेपरलीक हर तरीके से बड़ा भ्रष्टाचार हुआ है। नॉर्मलाइजेशन में वृहद स्तर पर इन लोगों ने भ्रष्टाचार किया है। इंटरव्यू लेने वाले लोग आज जेल की सलाखों में बैठे हैं। किस तरह आप वेटिंग लिस्ट की बात करते हो और किस ग्राउंड पे आप इंटरव्यू में बोनस देने की बात करते हो? इस भर्ती परीक्षा में भर्ती रद्द के सारे पक्ष मजबूत हैं और इस भर्ती परीक्षा का एक ही रास्ता है, इस भर्ती परीक्षा को रद्द किया जाए, अन्यथा यह चोर, ये तस्कर लोग वापस कोर्ट से जमानत लेकर आएँगे और इस राजस्थान की जनता की छाती पर मूंग दलेंगे और जिसके दुष्प्रभाव आगामी दस सालों में देखने को मिलेंगे। इसलिए मुख्यमंत्री जी इस भर्ती परीक्षा पर फैसला लो, तत्काल प्रभाव से इस भर्ती परीक्षा को रद्द करो, इन युवाओं को, प्रदेश के युवाओं को, नौजवानों को, इन अभ्यर्थियों को न्याय दो। कैसा समय आ गया कि न्याय के लिए भी भटकना पड़ रहा है, सरकार से गुहारें लगानी पड़ रही है। धन्यवाद साथियों, जय हिंद, जय भारत।